प्यारे किसान भाइयों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। और 2024 में जो जो farming करना चाह रहे हैं तो farming कीजिए। देखिए वीडियो में तो बहुत सारे ऐसे फार्मर हैं जो कि farming को बदनाम करते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि अगर आप सिस्टमेटिक ढंग से कर रहे हैं तो farming में बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है। इनकम इनकम का जो है ना वो सोर्स है, बहुत ही अच्छा है अगर आप अच्छे तरीके से कर रहे हैं तो। इसीलिए farming में भी आप आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग जो समझते हैं ना कि farming सबसे लास्ट चीज़ है, तो मेरा मानना ये है कि farming भी एक जॉब से कम नहीं है और ये लास्ट चीज़ नहीं है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बेनिफिट वाला ये बिज़नेस है। तो आप चाहे किसी भी चीज़ का farming करें, बट हाँ नए तरीके से टेक्नोलॉजी के साथ करें और अभी जैसे हो रहा है कम जगह में अच्छा इनकम होना, वैसे तरीके से आप करें, तभी farming में आपको अच्छा खासा इनकम होगा। ये पुराने ज़माने के जो farming होते थे वैसा नहीं करना, इसमें थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन जो भी होगा खुद का होगा। तो आप अच्छे से करें और हाँ वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि मैं मेरा टॉपिक है कि आज अगर आप दस हज़ार मछली farming से स्टार्ट करते हैं, दस हज़ार पंगास से, तो आपको प्रॉफिट कितना होता है और इस प्रॉफिट को आप मल्टीपल तरीके से कैसे कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि जॉब से अच्छा farming कैसे होगा, वो चीज़ मैं आज आपको भी बताने वाला हूँ। तो दस हज़ार बच्चे से अगर हम स्टार्ट करते हैं farming, तो दस हज़ार बच्चे का अगर हम तालाब बनवाते हैं तो तालाब कैसा होना चाहिए? तो देखिए मेरा मानना है कि अगर आप तालाब बनवाते हैं तो कम से कम पंद्रह हज़ार स्क्वायर फीट का तालाब बनवाएं, क्योंकि बड़े तालाब में farming करने का मज़ा ही कुछ अलग है। तो दस हज़ार बच्चे अगर आप डाल रहे हैं पंगास का, तो इसका सीधी सीधी बात है, हर जगह अगर फिंगर साइज़ का आप जीरा ले रहे हो ना तो तीन रुपये पर के आसपास मतलब जीरा पड़ता है। तो दस या तीस तीस हज़ार रुपये का आपका जीरा हो गया। बिजली बिल जैसे कि मैं हमेशा बोलते रहता हूँ कि ढाई से तीन हज़ार या पाँच हज़ार ही आ जाए, तो मैं ढाई हज़ार, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार ही जोड़ते हैं, पाँच हज़ार ही आ जाए बिजली बिल। दवाई का खर्चा दस हज़ार है तो पाँच हज़ार दवाई का भी आ जाए, तो पाँच दूनी दस, दस हज़ार ये हो गया आपका। मेन खर्चा जो होता है किसान भाइयों, द ये दाना में, खाना में, मछली का जो खाना होता है। लेकिन एक चीज़ मैं आज आपको बताने वाला हूँ, बड़ा ध्यान से इस जगह सुनिएगा कि छोटे तालाब में अगर हम farming करते हैं, जगह कम रहता है, वहाँ पर अगर हम farming करते हैं तो मछली में ग्रोथ थोड़ा कम होता है और फीड थोड़ा ज़्यादा देना पड़ता है, साफ़ सफाई थोड़ा ज़्यादा करना पड़ता है और जल्दी जल्दी करना पड़ता है। लेकिन जब हम बड़े तालाब में करते हैं ना, तो वहाँ पर एक के जी करने में जो हमारा खर्च होता है वो छोटे तालाब से बड़े तालाब में कम होता है। छोटे तालाब में अगर अस्सी रुपये में मतलब कि तैयार हो रहा है एक के जी पंगास का, तो बड़े तालाब में जो है ना वो पचहत्तर रुपये में ही हो जाएगा, क्योंकि उसको जगह ज़्यादा है, स्पेस ज़्यादा है, घूमने का जगह ज़्यादा है, तो वहाँ पे ना ग्रोथ थोड़ा ज़्यादा होता है। तो इसको आप लोग लिटली मत समझें, इसको थोड़ा सा अच्छे से समझें कि भैया अगर तालाब बनवाना ही है तो थोड़ा सा पंद्रह हज़ार स्क्वायर फीट का बना, जो कि बड़ा तालाब हो।
तो अगर दस हज़ार बच्चे को अगर आप मछली का दाना खिला रहे हैं तो वो कितना खर्च आएगा टोटल? तो टोटल खर्च किसान भाइयों ज़्यादा नहीं, सात लाख पचास हज़ार रुपया आएगा, जो कि ये आपको लगाना है। देखिए farming स्टार्ट करते हैं ना तो आप कम भी कर सकते हैं, मैं दस हज़ार का बता रहा हूँ। स्टार्टिंग करने के लिए आपको तीन हज़ार मछली मछली भी काफ़ी है, दो हज़ार मछली भी काफ़ी है, क्योंकि पहले बारी सीखने में भी जाता है थोड़ा बहुत और लॉस नहीं लेना है। उसके बाद मैं ही हूँ आपका सपोर्ट करने के लिए। तो अगर दस हज़ार बच्चे को साढ़े सात लाख का खाना खिला रहे हैं हम, तो वो एक के जी आराम से हो जाएगा। दस हज़ार बच्चे एक के जी आराम से हो जाएगा। अब एक के जी होने के बाद जब हम हार्वेस्टिंग करते हैं, बड़े मछली का जब हम हार्वेस्टिंग करते हैं, तो आप देखिए कि कुछ कुछ मछलियाँ जो है वो छोटी रह जाती है। जब हम ज़्यादा बड़े स्केल पे करते हैं ना तो बहुत सारे मछलियों के पास खाना नहीं पहुँच पाता है और कुछ मछलियाँ जो वो छोटी रह जाती है, बड़ी छोटी बड़ी छोटी होने के बाद। तो अगर हम हार्वेस्टिंग करते हैं तो वैसे अगर एक के जी हम जोड़ते हैं सीधा सीधी तो सीधा सीधी तो सौ क्विंटल निकलता है, लेकिन सौ क्विंटल नहीं निकले, मान के चलते हैं पंचानवे क्विंटल ही निकले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पंचानवे क्विंटल ही निकले तो मार्केट का रेट एक सौ बीस से कम नहीं है अभी। अभी तो एक सौ तीस है भैया, एक सौ बीस में एक सौ बीस तो लगभग जगह पे है, एक सौ बीस इससे कम तो है नहीं। तो अगर हम एक सौ बीस में बेच रहे हैं होलसेल रेट में और पंचानवे क्विंटल बेच रहे हैं तो ग्यारह लाख चालीस हज़ार जो है ना, ये हम अपना मतलब कि टोटल इनकम मतलब कि वो हुआ मछली बेचा, ग्यारह लाख चालीस हज़ार का हमने मछली बेचा। अगर इतना बेच करके हमारा जो टोटल खर्च है, टोटल खर्च मैंने आपको बताया कि जीरा का हो गया, बिजली बिल का हो गया और मछली का दाना का हो गया, तो सात लाख नब्बे हज़ार के करीब आपका टोटल खर्च होगा दस हज़ार बच्चे को पालने में, सात लाख नब्बे हज़ार। अब इसमें प्रॉफिट अगर हम माइनस करते हैं तो तीन लाख पचास हज़ार रुपया, ग्यारह लाख चालीस हज़ार में सात लाख नब्बे हज़ार माइनस कर रहे हैं तो तीन लाख पचास हज़ार रुपया ये हमारा जो है नेट प्रॉफिट निकला। अब अगर इसको आप मल्टीपल तरीके से करते हैं, एक तालाब पहली साल, एक साल बीच में रोके, दूसरे साल फिर आप तालाब बनवाए और फिर उसमें मछली डाले, तो आप समझिए कि अगर इस तरह आप चार पांच तालाब बनवा रहे हैं तो जॉब से बढ़िया है या नहीं है? farming अच्छा रहेगा या फिर जॉब अच्छा रहेगा, आप बताओ। जॉब में तो आपको दूसरे का काम करना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा, लेकिन farming में सुनना पड़ेगा? खुद का जो होगा भैया वही करना है, जो मन में होगा वो करना है। तो आप अगर करना चाह रहे हो ना तो बहुत ही बढ़िया है farming. दो चार तालाब में करें, बड़े जितना बढ़ा सकते हैं, लेकिन दो चार तालाब में करें जो कि साल में दो बार चार बार हार्वेस्टिंग कर लें, मस्त रहें घर में आराम से पड़े रहें, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं नहीं जाना है भैया। तो ये बहुत ही बेहतर है farming मेरे अंदाज से, अगर आप farming कर रहे हैं तो, क्योंकि farming भैया मैं खुद कर रहा हूँ और मैं भी इसको बढ़ाने के लिए सोच रहा हूँ। तो मेरा यही था आपको छोटा सा बताने का तरीका। अगर 2024 में स्टार्ट करना चाहते हैं तो स्टार्ट करें। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।
दस बारह ठो आरो मैन पुरते।